Friends Academy Helimandi की तरफ से सभी को नमस्कार। डेली Current Affairs के 8 से 10 क्वेश्चन डेली आपको अपडेट कराए जाएंगे, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, फुटबॉल के इतिहास में सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो फुटबॉल में सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बने हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्वेश्चन नंबर 2, हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर हाल ही में नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है। सुभाष चंद्र बोस जी की जो 23 जनवरी को जयंती थी, इस उपलक्ष्य में हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस रख दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 3, किस राज्य में पहले बाल सुलभ पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? तो यह है उत्तराखंड। उत्तराखंड में पहले बाल पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 4, चीन ने अरुणाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे गांव का निर्माण किया है? तो हाल ही में चीन ने अरुणाचल प्रदेश के एक नदी के किनारे अपने एक गांव का निर्माण कर दिया है। तो ये जो इंडिया के अरुणाचल प्रदेश है, इसकी कौन सी नदी है? तो नदी का नाम है तसारी चू। तसारी चू, इसको आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में कौन सा देश टॉप पर रहा है? तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में अमेरिका सबसे टॉप पर रहा है। क्वेश्चन नंबर 6, किस दिग्गज गेंदबाज ने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास लेने का फैसला किया है? तो यह है लसिथ मलिंगा। लसिथ मलिंगा ने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास लेने का हाल ही में फैसला किया है। क्वेश्चन नंबर 7, किस देश ने अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो समेत 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध करने का फैसला कर दिया है? तो यह है चीन। चीन ने अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो समेत 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। क्वेश्चन नंबर 8, एलआईसी के प्रबंधक निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है सिद्धार्थ मोहंती। हाल ही में एलआईसी के प्रबंधक निदेशक के रूप में सिद्धार्थ मोहंती को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर 9, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में किस नदी पर 850 मेगावाट के रेलवे पावर प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है? तो यह है चिनाब नदी। चिनाब नदी के ऊपर 850 मेगावाट के रेलवे पावर प्रोजेक्ट को हाल ही में केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है।
और आज का हमारा question number 10, IPL team Rajasthan Royals ने किस खिलाड़ी को टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है? तो अभी राजस्थान रॉयल्स के जो कप्तान के रूप में नियुक्त किए गए हैं वो है संजू सैमसन। संजू सैमसन को हाल ही में राजस्थान रॉयल्स ने नया कप्तान नियुक्त कर दिया है। ओके, इन सभी क्वेश्चंस को अभी हमने हिंदी में देख लिया है और अब जानते हैं इनको इंग्लिश में। इंग्लिश में आप इनको स्क्रीनशॉट लेके या नॉर्मली वीडियो को पॉज करके एक एक पढ़ सकते हैं। आपको डेली Friends Academy की तरफ से इस तरह के करंट अफेयर के अब वीडियोस अवेलेबल होते रहेंगे। इसके लिए आपको वीडियो सब्सक्राइब करना पड़ेगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। ओके, thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो।